बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब paper hacker में। आज हम बात करने वाले हैं bsc 2nd year वालों के लिए Botany का थर्ड paper है। मैंने फर्स्ट paper पहले से अपलोड कर रखा है और सेकंड paper भी 2023 के इंप्रूवमेंट एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन। मैंने आपसे कहा कि ये क्वेश्चन मैं आपको कुछ दिन पहले अपलोड करता हूं, लेकिन एक से दो दिन पहले मैं आपको 10 क्वेश्चन अपलोड करता हूं जो paper में आते हैं। ये भी क्वेश्चन इन्हीं क्वेश्चन में से 10 क्वेश्चन दूंगा, लेकिन आज की वीडियो में केवल हम 14 से 15 क्वेश्चन देने वाले हैं। फिलहाल आपको ये रटना है अभी प्रेजेंट में, क्योंकि इंप्रूवमेंट में हमें पास होना बहुत जरूरी है। चाहे कुछ भी हो जाए हमें पास होना है, चाहे कुछ भी हो जाए। मेरा मकसद है कुछ भी हो जाए, paper hacker द्वारा आपके द्वारा पास कराया जाएगा, चाहे कुछ भी हो जाए। कोई दिक्कत आए मुझे कॉल करो यार, paper hacker आपका साथ देगा, कोई दे या ना दे। मैं आपसे वादा करता हूं, भरोसा मुझ पे रखो, समझ लो सक्सेस पक्का होगा, आप पास होने की गारंटी लेता हूं मैं आपसे, पक्का, ठीक है। कुछ नहीं हो रहा, पास की गारंटी ले लो मुझसे, स्टाम्प पर लिख के ले लो भाई, पास हो जाओगे तो मैं क्वेश्चन बताऊंगा भाई, याद कर लोगे तो। आप मुझे बात तो करो एक बार कॉल से, कोई इशू तो आए। हर प्रॉब्लम को सोल्यूशन paper hacker के पास में है, ठीक है। चलो स्टार्टिंग करते हैं। bsc 2nd year वालों के लिए Botany का थर्ड paper बताते हैं भाई, कौन कौन से क्वेश्चन उनको पढ़ना है और कौन कौन से क्वेश्चन को भाई बाय बाय टाटा कह देना है। पहला क्वेश्चन पर अपने बुक नोट्स के paper पर टिक लगा लीजिए, आपके पास जो भी है यार दोस्त नहीं है तो हमारे नोट्स को Download कर लेना paper hacker dot in website पर जाकर के। आज हम बात करने वाले हैं रसारोहण क्रिया। देखो ये बात करेंगे रसारोहण जो होता है उसकी क्रियाविधि किस तरीके से होती है, आप ये याद करिए। दूसरा होता है मैक्रो और माइक्रो जो तत्व होते हैं, जिसे हम टेसर या ट्रेसर बोल सकते हैं, तो ये दोनों एलिमेंटों को आपको देखना है, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है साथियों। ये दोनों एक साथ आएगा तो ये दोनों अंतर में आता है तो ये शॉर्ट में आएगा। आप कुछ लोग ये कहते हैं अक्सर ये लॉन्ग में है शॉर्ट में है, क्या करूं, तो यार घबराने की जरूरत नहीं है। आपके बुक में नोट्स में लॉन्ग में रखो लॉन्ग में याद करो, शॉर्ट में रखो शॉर्ट में याद करो। और इसके नीचे आइए, पौधों में भोज्य पदार्थों के संवहन सिद्धांतों के बारे में आपको छोड़ दीजिएगा। देखो जल संवर्धन के बारे में पढ़ लेना, काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। उसके बाद नीचे जाना, यह है सक्रिय अवशोषण क्या होता है, आप इसके बारे में पढ़ेंगे। जल का अवशोषण किस तरीके से होता है, आप इसको पढ़ेंगे, ठीक है। नीचे जाएंगे, प्रकाश संश्लेषण के बारे में याद करेंगे, काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद करके जाएंगे। उसके बाद में बाष्पोत्सर्जन क्या होता है, ये दो प्रकार के होता है, खुला रंध्र और बंद रंध्र, दोनों के बारे में अच्छी तरीके से रट के जाएंगे, कुछ भी हो जाए। उसके बाद में नीचे जाना, एटीपी का निर्माण किस तरीके से होता है, ये भी आप याद करेंगे। थोड़े से नीचे और जाएंगे। श्वसन क्या होता है, श्वसन आप कहेंगे दो प्रकार का होता है, एक होता है अक्सो शोषण, एक होता है अनक्सो शोषण। दोनों को शोषणों को याद कर लेंगे क्योंकि ये पेपर में छपेगा भाई, ये क्वेश्चन लॉन्ग में छपेगा, घबराने की जरूरत नहीं है। paper hacker भाई क्वेश्चन बता रहा जो आपके paper में छप जाएंगे। paper होता ही हमारे Whatsapp नंबर पर सेंड कर देना यार, हर क्वेश्चन का सोल्यूशन मैं आपको दूंगा। देखो यहां बात करनी है सी थ्री प्लांट और सी फोर प्लांट दोनों के बारे में याद करेंगे, अंतर क्या होता है। सी फोर जो थ्री से चक्र होता है जिसे कैल्विन चक्र के नाम से जानते हैं, इसको याद करेंगे। वहीं एक ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूं, ये क्वेश्चन लॉन्ग में छपेगा। पादप वृद्धि हार्मोन क्या होता है, जिबरेलिन, ऑक्सिन और इथाइलिन, इन दोनों को जैसे गति पादप गति बोलते हैं, इन दोनों को अच्छे तरीके से पढ़ लेना। कार्बोहाइड्रेट्स क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट्स के बारे में पढ़ेंगे। प्रोटीन संरचना है, प्रोटीन संरचना के बारे में याद करेंगे। और पादप वसाओं के प्रकार, देखिए प्रोटीन की संरचना के बारे में पढ़ लेना।
लिपिड्स क्या होता है, लिपिड्स के बारे में पढ़ेंगे। ई कोड क्या है, ई कोड के बारे में पढ़ेंगे। नीचे हम जाएंगे, एंजाइम, एंजाइम क्या है, एंजाइम का नाम पद्धति और एंजाइम के प्रकार कितने होते हैं, एंजाइम, एंजाइम के प्रकार कितने होते हैं, को एंजाइम से एंजाइम, डीएनए आरएनए में अंतर को बढ़ के जाएंगे, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एपो एंजाइम एक एंजाइम का प्रकार ही होता है, को एंजाइम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी आप इसको पढ़ के जाएंगे, रट के जाएंगे। न्यूक्लियोसाइड, देखो न्यूक्लियोसाइड और न्यूक्लियोटाइड में अंतर आपसे पूछ लेता है, ये क्वेश्चन शॉर्ट में बनेगा। वहीं सी फोर चक्र भी आपसे पूछ लेता है, ठीक है, सी फोर चक्र को पढ़ लेना। और साथ ही साथ बिंदु स्राव क्या होता है, मुंज की परिकल्पना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन मोस्ट में आएगा, शॉर्ट में आता है, ठीक है। और इमल्सन इफेक्ट को रेड ड्रॉप, रेड ड्रॉप के नाम से जानते हैं, ये क्वेश्चन शॉर्ट में पूछा जाएगा। मैंने कहा कि एग्जाम से एक दिन पहले केवल दस क्वेश्चन देने वाला हूं। चैनल को सब्सक्राइब कर रखे हो आप, पेपर में यहां से बाहर कुछ नहीं आने वाला। आपका भाई सूरज राज paper hacker सबसे अलग सबसे बेहतर देने वाला है साथियों। यहां बात करने वाले हैं, देखो वसंतीकरण क्या होता है, इसको बोलो, इसके बारे में पढ़ लो, ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है वसंतीकरण क्या होता है। साथ ही साथ नाइट्रोजन चक्र मैं ऊपर बता चुका हूं, ना बताया हो तो यार यहां से पढ़ लेना नाइट्रोजन चक्र क्या होता है साथियों। नीचे जाना कोएंजाइम मैं, और देखो कोएंजाइम ऊपर बता लेगा, लेकिन हमें अब देखना है प्रोएंजाइम, बहुत प्रोएंजाइम बहुत इंपॉर्टेंट है। आइसो एंजाइम, क्योंकि एंजाइम के प्रकार is very very important question. द्वितीयकालिता क्या होती है, ये तीन प्रकार की होती है। शॉर्ट में नोट्स आता है, क्या आएगा कि भाई short white plant and long day plant और डे नेचुरल प्लांट, इनके बारे में याद करने के लिए बनता है, यहां से क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। और ये है आपका, ये क्वेश्चन की बात करें, ये है क्रेब्स चक्र क्या होता है, क्रेब्स चक्र के बारे में याद कर लेना। और ये दो हज़ार तेईस में आने वाले क्वेश्चन है, इसके अलावा कुछ और पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैं आपसे वादा करता हूं कि यहां से पचासी परसेंट प्लस देखने को मिलेगा। वादा रखिए, भरोसा रखिए, क्योंकि आपको भरोसा करना है तो paper hacker पे करना है, बाकी किसी पर नहीं करना है। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और दोस्तों को शेयर कर देना साथियों।